दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Horror Sunday के एक और नए एपिसोड में, जिसका नाम है Putul Bari। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर Bell Icon दबाना ना भूलें। अब बढ़ते हैं आगे वीडियो की तरफ। दोस्तों, आज हम जिस जगह के बारे में बात करने जा रहे हैं उस जगह का नाम है Putul Bari, जो कि वेस्ट बंगाल के kolkata शहर में है। दोस्तों, kolkata जिसे कि सिटी ऑफ जॉय भी कहा जाता है, जो कि अपनी खुशहाली और ग्रेट एंशिएंट आर्किटेक्चर, म्यूजियम और संस्कृति की वजह से जाना जाता है, वहीं यहाँ कुछ ऐसी जगह और ऐसी चीज़ें भी है जो किसी को भी सहमा कर रख सकती है। और उन्हीं में से एक है ये Putul Bari। इसका नाम तक सुनते ही वहाँ के लोगों के चेहरे पे कुछ इस तरीके का खौफ आता है कि जिसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती, जिस वजह से लोग सूरज ढलने के बाद इस हवेली के पास से भी गुजरने से डरते हैं। दोस्तों, इस हवेली का इतिहास इतना खौफनाक और डरावना है कि किसी को भी डरा कर रख दे। दोस्तों, असल में ये Putul Bari kolkata के शोभा बाजार में स्थित एक काफी बड़ी हवेली है, जिसे कि अब kolkata के सबसे haunted house में से एक माना जाता है। दोस्तों, बताया जाता है कि पहले जो है यहाँ पे काफी अच्छा व्यापार हुआ करता था, मतलब जो है ये एरिया उस टाइम का ट्रेड और बिजनेस सेक्टर था और यहाँ पर आसपास जो लोग रहते थे वो इन बड़ी हवेली में रहने वालों के गुलाम हुआ करते थे, जो कि उनके घर और फैक्ट्रीज में काम किया करते थे। और क्योंकि ये एरिया उस टाइम पे इंडस्ट्रियल एरियाज में आता था, जिस वजह से ज़्यादातर लोग हवेली को सामान रखने की जगह के तौर पे यूज़ किया करते थे। दोस्तों, बताया जाता है कि यहाँ पे काम करने वाली फीमेल वर्कर्स को यहाँ के ओनर काफ़ी परेशान किया करते थे, यहाँ तक कि उन्हें सेक्सुअली हरास तक भी किया जाता था। और कई बार मालिक अपनी इज्जत बचाने के लिए उन औरतों को वहीं पे कहीं पे मार के दफना दिया करते थे। और ये जो घटना है उस टाइम पर यहाँ पे काफ़ी आम बात थी। दोस्तों, बताया जाता है कि Putul Bari जो हवेली है उसकी मालिक की एक बेटी थी, जिसे कि डॉल्स के साथ खेलना बहुत ही ज़्यादा पसंद था। यहाँ तक कि उस समय इस हवेली में डॉल्स का काफ़ी बड़ा कलेक्शन भी हुआ करता था। लेकिन अचानक एक दिन किसी दुर्घटना में उस लड़की की मौत हो जाती है और जिसके बाद ये हवेली हॉन्टेड हो जाती है। दोस्तों, लोगों द्वारा तो ये भी बताया जाता है कि उस हवेली के पास से उन औरतों के रोने की आवाज़ें आती हैं और आज भी उनमें से कुछ डॉल उसी हवेली में है जो कि अब धूल खा रही है। और कुछ लोगों का तो ये भी कहना है कि वो डॉल कभी-कभार जिंदा हो जाती है, लेकिन ये बात कितनी सच है या झूठ ये हम नहीं कह सकते। और इस हवेली को लेके लोगों के दिलों में डर कुछ इस तरीके का है कि इस पर एक इनाम भी रखा गया है कि अगर कोई बिना डरे इसके अंदर जाके सीढ़ी चढ़ जाता है तो उसको इनाम मिलेगा। आज तक ना जाने कितने लोग इस हवेली की पहेली को सुलझाने के चक्कर में अपनी जान गंवा चुके हैं। दोस्तों, यहाँ तक कि इस हवेली के बाहर गवर्नमेंट द्वारा एक बोर्ड भी लगाया गया है जिसमें बंगाली में लिखा है कि इसमें प्रवेश करना निषिद्ध है और फैलाई गई अफवाहों पर ध्यान ना दे और अफवाहों को सही या गलत साबित करने का जोखिम ना ले।
दोस्तों, हम ये तो नहीं कह सकते कि ये सच है या नहीं, पर इसे पूरी तरीके से झुठलाया भी नहीं जा सकता, क्योंकि आप खुद ही सोचकर देखिए कि अगर यहाँ पर कुछ नहीं है तो आखिरकार क्यों गवर्नमेंट द्वारा इस एरिया को रेस्ट्रिक्टेड एरिया घोषित किया गया है और आखिरकार क्या रहस्य है उन लोगों की मौत का जिन्होंने इसके अंदर जाने की हिम्मत की। बाकी आपका इस विषय और भूतों के अस्तित्व को लेकर क्या मानना है, ये हमें हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर आपके पास भी कोई ऐसी कहानी है तो हमें हमारी mail ID horror Sunday zero three at the rate Gmail dot com पर मेल कर कर ज़रूर बताएं। तो अभी के लिए बस इतना ही और मिलते हैं आपसे जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में।